स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं आप सबको गोरखपुर महानगर की सबसे vip कॉलोनी आज मैं आपको दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो में आगे जाने से पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको गोरखपुर के डेवलपमेंट प्रोजेक्ट पर वीडियो देखने को मिलती रहे। और फाइनली दोस्तों अभी हम आ चुके हैं शहर के अंबेडकर पार्क के पास, यानी कि तारामंडल वाले रोड में हैं हम। और आपको बता दूं कि ये जो सड़क है इस सड़क को भी ऑलमोस्ट काफ़ी ज़्यादा चौड़ा किया जा चुका है। और इतना ही नहीं, अभी हम जिस एरिया से गुजर रहे हैं तो दोस्तों शहर की सबसे पॉश और vip कॉलोनी में से एक यही है। और दोस्तों आपको शहर की कौन सी कॉलोनी ज़्यादा अच्छी लगती है, यानी कि सारी सुविधाओं से युक्त जो कॉलोनी हो, तो अपने कॉलोनी के नाम कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और अभी हम दोस्तों तारामंडल से आगे बढ़ते हुए हम जा रहे हैं सिद्धार्थपुरम कॉलोनी के पास। तो इधर का जो एरिया है दोस्तों, चूँकि सबसे अच्छी कॉलोनी, मतलब मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इस एरिया में जो है सड़कें जो है कि काफ़ी चौड़ी चौड़ी सड़कें आपको मिल जाएंगी। ऐसे तो शहर में बहुत सी vip आवासीय कॉलोनियाँ जो कि मौजूद हैं, लेकिन पर्सनली मुझे जो है शहर का तारामंडल से लेकर सिद्धार्थपुरम की जो कॉलोनी है सबसे अच्छी मुझे यही कॉलोनी लगती है। और ऐसे तो राप्ती नगर एरिया में भी काफ़ी अच्छी अच्छी कॉलोनियाँ मौजूद हैं, काफ़ी लग्जरियस कॉलोनियाँ उस साइड में भी हैं, बट मुझे दोस्तों यही एरिया पसंद है अगर आवासीय कॉलोनी की अगर बात की जाए तो। तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताना कि आपको शहर की कौन सी आवासीय कॉलोनी जो है कि ज़्यादा अच्छी लगती है। और अभी हम दोस्तों ट्रेवल करते हुए हम सिद्धार्थपुरम कॉलोनी की तरफ हम एंट्री कर चुके हैं। और इस एरिया में जो है दोस्तों आप देख भी पा रहे होगे, सड़कें जो है कि काफ़ी ठीक ठाक चौड़ी हैं। और ये कोई हाईवे नहीं है दोस्तों, ये शहर के अंदर की रेजिडेंशियल हाउसिंग कॉलोनियाँ हैं ये। और ऐसी vip कॉलोनियाँ आपको जो है दोस्तों बड़े बड़े शहरों में देखने को मिलती हैं, जैसे कि लखनऊ के बहुत सारे एरियाज़ हैं तो वहाँ पर आपको ऐसी अच्छी अच्छी आवासीय कॉलोनी आपको देखने को मिल जाएंगी। और आपको बता दूं कि ये जो कॉलोनी है जीडीए के द्वारा ही बसाई गई थी। और दोस्तों काफ़ी अच्छी अच्छी मकानें भी जो है कि इस एरिया में बनी हुई हैं। लेकिन दोस्तों कीमत की बात की जाए तो दोस्तों इस एरिया में जो है कि कीमत काफ़ी ज़्यादा हाई है। और इस एरिया में सबसे ख़ास बात यह है दोस्तों कि हर घर के सामने बड़ी बड़ी गाड़ियाँ खड़ी हो सकती हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और इस एरिया में जो है कि आप कहीं भी गंदगी भी नहीं दिखने वाली है, तो काफ़ी साफ़ सुथरी कॉलोनियाँ हैं इस तरफ। ऐसे तो शहर में और भी बहुत सारे vip कॉलोनियाँ जो है कि मौजूद हैं, जैसे कि अगर आप राजेंद्र नगर एरिया साइड में भी कुछ कॉलोनियाँ हैं, काफ़ी अच्छी कॉलोनी उस साइड भी है। राप्ती नगर एरिया में भी तमाम कॉलोनियाँ हैं। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक यही कॉलोनी गोरखपुर की सबसे vip कॉलोनी है, बट ये चीज़ मेरा पर्सनली कहना था कि मुझे ये एरिया सबसे अच्छा लगता है अगर हाउसिंग कॉलोनी की अगर बात की जाए तो। मतलब कि मेट्रो सिटी वाला तो जो है कि दोस्तों फील आता है, यानी कि अगर आप मेट्रो सिटी के किसी आवासीय कॉलोनी में अगर आप जाते हो तो आपको कुछ इसी तरह का नज़ारा देखने को मिलता है। तो ऐसा नज़ारा तो है दोस्तों मुझे शहर के तारामंडल से लेकर सिद्धार्थपुरम होते हुए इधर की जो भी कॉलोनियाँ हैं इन्हीं सब कॉलोनी में ऐसा नज़ारा देखने को मिलता है।
और जो सड़कें हैं तो सड़कें भी भाई टू लेन हाईवे जैसी सड़कें भी हैं इस क्षेत्र की कॉलोनियों में, जो कि काफ़ी अच्छी बात भी है। तो दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमें कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल ना भूलें कि आपको शहर की सबसे अच्छी और पॉश कॉलोनी कौन सी नज़र आती है। और कॉलोनी सिर्फ वही कॉलोनी बताएं जो कि सिर्फ हाउसिंग और रेजिडेंशियल कॉलोनी हो, ना कि कमर्शियल एरियाज़ हो। और ऐसे तो शहर में जो है कि खोराबार टाउनशिप जो है कि लॉन्च किया गया था, तो उसमें भी जो है कि जीडीए की तरफ से उसमें काफ़ी सारे प्रोजेक्ट थे, अपार्टमेंट्स प्रोजेक्ट्स प्रोजेक्ट्स भी थे, इसके अलावा हाउसिंग प्लॉटिंग वाले भी प्रोजेक्ट थे। तो खोराबार टाउनशिप में भी जो कॉलोनी बनेगी वो सब कॉलोनी अभी मेट्रो सिटी के तर्ज पर ही बनने वाली हैं। और एक और ब्रेकिंग न्यूज़ मैं आप सबको बता दूं कि ग्यारह तारीख को सीएम योगी जो हैं गोरखपुर में एक काफ़ी बड़े प्रोजेक्ट का शिलान्यास करने वाले हैं। तो उस प्रोजेक्ट का नाम है Rapti Nagar Manbela township and sports city, जो कि 200 एकड़ एरिया में जो है कि बस रहा है गोरखपुर में। तो उसी प्रोजेक्ट का शिलान्यास भी सीएम योगी जी करने वाले हैं। तो दोस्तों मिलते हैं हम फिर किसी नए वीडियो में, फिर किसी नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।